जब ये आप अपने Chrome ब्राउजर में कोई नई वेबसाइट ओपन करते हैं तो आपकी स्क्रीन पर Your Connection Is Not Private Error दिखाई देता है जिसकी वज़े से आप वेबसाइट को एक्सेस नहीं कर पाते और अगर आप Your Connection Is Not Private Error को इगनोर करते हैं तो इससे आपकी Online Privacy जैसे की आपकी Personal Information और डेटा चोरी होने का भी खत्रा हो सकता है इसलिए आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कैसे आप Your Connection Is Not Private Error को फिक्स कर सकते हैं Clear Browsing Data Google Chrome ओपन करे और उपर राइट साइट में टॉप में थ्री डॉच आइकन पर क्लिक कीजिए अब डॉपडाउन मेन्यू में से हिस्ट्री पर क्लिक करे यहां लेफ साइट में Clear Browsing Data पर क्लिक कीजिए अब यहां एक न्यू विंडो ओपन होगी इसमें आप अपनी Chrome की Browsing History डिलीट कर सकते हैं इसमें Time Range को Last 7 Days की जगह All Time कर दे और Browsing History पर Check Mark टिक कर दीजिए फिर Clear Data पर क्लिक करके History डिलीट कर दीजिए Search Bar में जाईए और Control Panel सेर्च कीजिए जब Control Panel की विंडो ओपन हो जाए तो View By section में जाके Small Icon पर क्लिक कर दीजिए उसके बाद Network और Sharing Center में जाए और यहां जाकर Change Adapter Settings पर क्लिक कीजिए इसके बाद जिस भी Internet Connection से आप Connected है उस पर Right क्लिक कीजिए और Properties सेलेक कर दीजिए यहां IPv4 को सेलेक करें और Properties पर क्लिक कीजिए अब यहां Use the Following DNS Server addresses को सेलेक करें और Preferred D&D Server में 8888 और Alternate DNS Server में 8844 टाइप करें और OK प्रेस कर दीजिए तो इन सल्यूशन से आपकी Your Connection Is Not Private Error की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी और आपकी झाल झाल